jai baba barfani, भूखे को अन्न प्यासे को पानी। Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं आपका होस्ट सुशील गोयल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे से होंगे और भोले बाबा की आप पर खूब कृपा बरस रही होगी। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है। सबसे पहले इस वीडियो में एक तो आपको गुफा की हिस्ट्री के बारे में बताऊंगा और उसके अलावा गुफा में जाकर आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा उसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। पिछली वीडियो में मैंने जो यात्री शेषनाग झील से Panchtarni तक जाने वाले हैं उनके लिए वीडियो बनाई थी, और अगर आपने वो मेरी वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आए आई बटन को दबाकर वो वीडियो जरूर देखें। और इसके अलावा अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहें। इसके अलावा आप मेरा फेसबुक और इंस्टाग्राम पर पेज भी लाइक और फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करें। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो पिछली वीडियो थी शेषनाग झील से लेकर Panchtarni तक यात्रा करने की, वो था हमारा डे थ्री। तो अब हम आ गए हैं डे फोर में। तो हमने इस वीडियो में जो Panchtarni से यात्रा करेंगे आगे, वो कैसे और कहाँ तक पहुँच सकते हैं सेम डे। दोस्तों, सुबह Panchtarni से पाँच बजे यात्रा खुल जाती है, तो आप कोशिश कीजिए सुबह पूरे पूरे पाँच बजे निकल ही जाइए, क्योंकि पाँच बजे निकल जाओगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाले हैं। एक तो अगर आप बालटाल से उतरने वाले हो तो बालटाल आप जल्दी उतर जाओगे टाइम से, और अगर हो सके तो आप शायद आगे श्रीनगर के लिए भी आगे चल जाओ अगर आप टाइम से पहुंच गए बालटाल तो। और अगर आप पहलगाम की साइड ही आपने वापस जाना है तो आप Panchtarni तक तो वापस आएंगे आएंगे, और अगर आप टाइम से पहुंच गए तो आगे आप पोशपत्री के लिए भी चढ़ाई स्टार्ट कर सकते हो। तो इसलिए सुबह पाँच बजे निकलने का आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। और इसके अलावा अगर आप लेट भी चल जाओगे वैसे छः बजे सात बजे, तब भी कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी, आप बालटाल भी आराम से पहुंच जाओगे और वापस Panchtarni भी आराम से आ जाओगे। ये प्योरली आप पे डिपेंड है आप कैसा करना चाहते हो। सबसे पहले आप, मैं तो यही मान के लूँगा कि आप सुबह पाँच बजे ही निकलें। सबसे पहले तो आपको यही कहूँगा कि आप भोले बाबा के दर्शन करने जा रहे हैं तो कोशिश कीजिए, अगर Panchtarni से जा रहे हैं तो आप खाली पेट ही दर्शन करने की कोशिश कीजिए। तो सबसे पहले जो Panchtarni है वहाँ से गुफा छः किलोमीटर दूर है। छः में से चार किलोमीटर की तो बिल्कुल चढ़ाई है, और ये चढ़ाई वैसे तो खड़ी है मगर ये तो मिनटों में निकल जाती है, क्योंकि हमें इतना चाह सुबह सुबह चढ़ा होता है कि भोले बाबा के चरणों में पहुंचने ही वाले हैं, तो चार किलोमीटर का तो पता ही नहीं लगता। जैसे बालटाल का रास्ता आपको बताया था, सिंगल रास्ता है बिल्कुल, यहाँ का रास्ता भी वैसा ही है, छोटा रास्ता है मगर सही रहता है चलने में। जब आप चार किलोमीटर क्रॉस कर जाओगे तो आपको लेफ्ट साइड पर दिखेगा कि बहुत सारे यात्री दूसरी साइड से भी आ रहे हैं, तो वो बालटाल का रास्ता जो आता है यहीं पे मिलता है, इसलिए इसको संगम बोलते हैं। संगम मतलब दो रास्ते जो इकट्ठे हो रहे हैं। और यहीं संगम से आपको सामने भोले बाबा की गुफा के दर्शन होने लग जाते हैं, जो कि यहाँ से सिर्फ दो किलोमीटर रह जाती है। आप विश्वास मानोगे, आपको लगेगा चार किलोमीटर तो हमने एक घंटे में कर लिया, इतनी तेज हो जाएगा, मगर जो सामने के दो किलोमीटर रह जाएंगे वो ही सबसे मुश्किल होने वाले हैं।
आपने यात्रा में 30 किलोमीटर कर लिया अगर पहलगाम से आ रहे हैं तो, और गुफा सिर्फ दो किलोमीटर आ जाती है संगम से। जो 30 किलोमीटर में आपकी जितना जोर लगेगा उतना जोर आपका दो किलोमीटर में लगने वाला है। और आपको ऐसे लगा कि ये दो किलोमीटर जो 30 किलोमीटर है उससे कहीं ज़्यादा है। ऐसा मतलब भोले बाबा लास्ट में परीक्षा लेते हैं। ये सबसे मज़ेदार परीक्षा होती है जो कह लीजिए। इसको डिफिकल्ट तो मैं नहीं कहूँगा क्योंकि डिफिकल्ट रास्ता नहीं है, बीच में ग्लेशियर है, सिर्फ आपको सिर्फ बर्फ़ पार करनी है। स्टिक हमेशा आप अपने साथ ही कैरी करना क्योंकि जो बर्फ़ है उस पर स्लिप बहुत ज़्यादा रहती है। तो ये डेढ़ किलोमीटर के करीब का ग्लेशियर है, तो आपने ग्लेशियर पे चलना है। आपको ऐसा ही लगेगा दो किलोमीटर में कि ये सामने गुफा आ गई, सामने गुफा आ गई। ऐसा करते ही आपका एक घंटा निकल जाएगा और गुफा फिर भी नहीं आएगी। मगर भोले बाबा एंड तक हमारी परीक्षा लेते हैं और जब भोले बाबा के हमारे दर्शन हो जाते हैं तो हम तो धन्य ही हो जाते हैं। ग्लेशियर पार करने के बाद फिर खूब सारे टेंट आ जाएंगे। अगर आप पाँच बजे चलोगे तो आप सात से आठ बजे के बीच में वहाँ पहुँच ही जाओगे। तो दोस्तों अब हम पहुँच गए हैं गुफा पर। जब हम गुफा पर पहुँच गए तो सबसे पहले इसकी हिस्ट्री जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आपको ये बताता हूँ कि किस बात की वजह से भोले बाबा माता पार्वती को अमर कथा सुनाने के लिए वहाँ पर गए थे। तो दोस्तों जो पार्वती माता थी वो नश्वर थी, वो हमारी तरह ही थी कि एक जीवन जीने के बाद उनका भी अंत हो जाना है। भोले बाबा अमर थे मगर माता पार्वती अमर नहीं थी, तो इसलिए उनको भी अमर करना जरूरी था भोले बाबा के लिए, ताकि वो भी उनके साथ सदा के लिए अमर होकर उनके साथ रहें। तो इसी वजह से भोले बाबा को पार्वती माता को अमर कथा सुनाने की जरूरत पड़ी। तो इसके लिए उन्होंने अमरनाथ जी की गुफा को ही चुना। क्यों? इसके पीछे भी रहस्य है, क्योंकि भोले बाबा नहीं चाहते थे कि कोई और भी इस कथा को सुन ले और वो भी अमर हो जाए। तो उन्होंने इसलिए कैलाश पर्वत से काफ़ी दूर जाकर ये गुफा बनवाई और पार्वती माता को अमर कथा सुनाने के लिए यहाँ पर लेकर आए। भोले बाबा ने अमर कथा सुनाने से पहले पार्वती माता को कहा कि वो बीच बीच में होंकारा देते रहें। होंकारा मतलब होता है कि बीच बीच में आवाज़ देते रहें कि वो सुन रही हैं, जिससे भोले बाबा को भी पता लगे कि वो सुन रही हैं और वो कथा सुनाते रहेंगे। तो इसके बाद भोले बाबा ने कथा सुनानी स्टार्ट कर दी। तो कथा वो सुनाते जा रहे थे, जो पार्वती माता थी उनको कथा सुनते सुनते नींद आ गई। तो यहाँ पे जो अमर कथा सुनने के बीच में दो धारणाएं बहुत ज़्यादा फेमस हैं कि एक जो पक्ष के लोग हैं, इतिहासकार बोलते हैं, वहाँ पे शुक देवता ही बैठे हुए थे। शुक मतलब तोता बैठे हुए थे, उन्होंने अमर कथा सुनी थी। मगर मैक्सिमम जो इतिहासकार हैं वो मानते हैं कि वहाँ पे दो कबूतर बैठे हुए थे जिन्होंने अमर कथा सुनी थी। तो दोनों के बारे में अलग अलग कहानियाँ बनी हुई हैं। शुक देवता जी के बारे में भी एक कहानी पूरी बनी हुई है और जो अपने दो कबूतर थे उनके बारे में भी कहानी बनी हुई है। मगर जो फेमस कथा है वो कबूतरों की ही मानी जाती है, इसलिए इस वीडियो में आपको कबूतरों की कथा के बारे में आगे बताता हूँ। तो जब वो सो गई तो वहाँ पे पास में ही दो कबूतर बैठे थे जिनका भोले बाबा को भी नहीं पता लगा कि वो वहाँ कब आए। तो वो जब माता पार्वती सो गई तो जब भोले बाबा कथा सुना रहे थे तो जो होंकारा था वो कबूतरों ने भरा। तो जैसे कथा सुनाते गए, जो कबूतर थे ओंकारा भरते गए। तो ऐसे ही जब अमर कथा पूरी हो गई तो भोले बाबा ने देखा कि माता पार्वती तो सो रही हैं और जो कथा सुनी है वो कबूतरों ने सुनी है। तो भोले बाबा भड़क उठे और बहुत ज़्यादा गुस्से में उन कबूतरों को मारने के लिए गए। तो वो कबूतर डर गए, तो वो उनसे विनती करने लग गए, भोले बाबा आपकी हमने कथा सुन ली है, अगर आप हमको मार दोगे तो आपने जो अमर कथा सुनाई है उसकी क्या वैल्यू रह जाएगी। तो ये बात सुनकर भोले बाबा शांत हुए। तो उन्होंने कबूतरों को वरदान दिया कि जब तक सृष्टि रहेगी वो अमरनाथ गुफा में ही रहेंगे। और कहा जाता है कि वो दोनों सफ़ेद कबूतर आज भी यहीं पर विद्यमान हैं। और ये भी कहा जाता है कि जो श्रद्धालु बहुत किस्मत वाले होते हैं उनको उन दो सफ़ेद कबूतरों के दर्शन भी होते हैं। तो दोस्तों ये है अमरनाथ गुफा की हिस्ट्री। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको जो मैंने ये अमरनाथ गुफा की हिस्ट्री सुनाई है अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो ये हिस्ट्री जरूर शेयर करें आप अपने दोस्तों के साथ भी।
क्योंकि इस बार गुफा पर रहने का और नहाने का कोई सिस्टम नहीं है, तो आपको Panchtarni से ही नहाकर गुफा पर जाना होगा।
फिर जल्दी, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आपने दर्शन करने के लिए जाना है, क्योंकि दर्शन करने के लिए लाइन लगने लग जाती है। तो अगर जो लोग स्टार्टिंग के पंद्रह बीस दिन में जा रहे हैं तो उनको तो काफ़ी लंबी लंबी लाइनें देखेंगी गुफा के पास, घंटे दो घंटे तीन घंटे भी लग सकते हैं। उसके बाद जब बीस दिन के बाद यात्री कम होने लग जाते हैं तो फिर जल्दी बारी आने लग जाती है। तो उसके बाद वहाँ जाके अगर आपकी मर्जी है, अगर आप जैसे मैंने आपको बोला खाली पेट दर्शन करना चाहते हैं तो सीधा लाइनों में लग जाएं, और अगर आप कहते हो नहीं हमें भूख लगी है तो वहाँ पे कई सारे लंगर आपको मिल जाएंगे, आप भोजन ग्रहण कर सकते हो और उसके बाद लाइनों में लग सकते हो। जो प्रसाद का आपको बताता हूँ, प्रसाद पैकिंग में मिलता है और उसमें ड्राई फ्रूट, मखाने, फुलियाँ वगैरह होती हैं। तो वो पैकिंग वाला प्रसाद ही लेकर आपने ही जाना है। जो पहले का टाइम था, जैसे कह लें कोरोना से पहले का टाइम था, पहले के टाइम में जो प्रसाद हम लेके जाते थे उसमें से पंडित जी हल्का सा प्रसाद चढ़ा देते थे। ये मेरे हिसाब से तो इस साल प्रसाद वहाँ पे नहीं चढ़ाया जाएगा और आपको बोला जाएगा कि जो आप प्रसाद लेकर आए हो वही भोले बाबा को दिखा दीजिए और आपकी यात्रा सफल मानी जाएगी। आपको ये भी बता दूं कि आप साथ में कोई सामान कैरी नहीं कर सकते। आपने जब भोले बाबा के दर्शन करने जाना है, आपने लेदर का कोई कपड़ा नहीं पहनना, आप अपना मोबाइल फ़ोन वगैरह भी साथ में कैरी नहीं कर सकते। आपने बिल्कुल खाली जाना है, आपने सिर्फ एक प्रसाद लेकर जाना है साथ में। और दोस्तों आप वहाँ पे गुफा में ऑब्वियस है वहाँ पे शूज़ डाल के भी नहीं जा सकते। बेशक वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होती है, कई बार तो बर्फ़ के ऊपर भी चलना पड़ता है, मगर आपको गुफा में नंगे पैर ही जाना पड़ेगा। और असली मज़ा भी वैसे आपको बता दूं तो उसी में ही आता है। तो गुफा की सीढ़ियाँ यहाँ से स्टार्ट होती हैं, वहाँ तक अगर वो 200 मीटर 300 मीटर पहले हुआ तो आपको वहाँ भी नंगे पैर जाना पड़ेगा। आपकी मर्जी है, वो आप अपने शूज़ वहाँ पे भी छोड़ के आ सकते हो और साथ भी लेके आ सकते हो। वहाँ पे जो बैरियर आएगा जहाँ से आ, आपने अगर आगे नंगे पैर जाना है, वहाँ पे शूज़ जमा कराने के लिए जगह बनी हुई है, आप वहाँ पे अपने शूज़ जमा करा सकते हो। और उसके बाद आपने जो 300 मीटर के करीब हैं स्टेयर्स, वो आपने नंगे पैर जाना है। और जो आपको सारी यात्रा का मज़ा है ना, आपने वैसे आपको जो पूरी यात्रा की है उसमें पूरा मज़ा आया होगा, कोई शक नहीं, मगर जो ये स्टेयर से आपने नंगे पैर चलना स्टार्ट करना है ना, जो आपको नज़ारे आएंगे ना, आप ज़िंदगी भर याद रखने वाले। और आपको 300 मीटर के दर्शन करने के बाद ये शब्द मुंह से निकलेंगे ही निकलेंगे। ये आप मेरी बात नोट कर लीजिए कि पहली बार आए हैं, बार बार आएंगे, यही शब्द निकलेंगे, क्योंकि जो 300 जो मीटर की आप स्टेयर्स पे आपने चलना है वो आपकी ज़िंदगी का सबसे बेस्ट एक्सपीरियंस रहने वाला है। आपने जब स्टेयर्स पे नंगे पैर चलना स्टार्ट कर देना है, उसके बाद एक तो पैर आपके बिल्कुल सुन्न होने वाले हैं, और जब आप स्टेयर्स चढ़ते चलते आगे गुफा के अंदर एंटर कर जाओगे, गुफा आपने वैसे फोटोज़ में भी देखा होगा, मगर ओरिजिनल में गुफा फोटोज़ से भी काफ़ी बड़ी लगती है। तो जब आप गुफा के अंदर एंटर कर जाओगे तो गुफा के ऊपर से पानी की बूंद बूंद आपके ऊपर गिरने लग जाएगी, कभी आपके सिर पर आएगी, कभी बाजू पे आएगी, कभी पैरों पे गिरेगी। और वो जो नज़ारा है ना, वो तो अमृत है, अमृत। जब जो बूंद बूंद अपने ऊपर गिरती है, ठंडक सी लगती है और जो हमारी थकान है वो सबको ख़त्म करती है। उसके अलावा आपने वो वो भी करना है जो सभी करते हैं भक्त, वो कबूतर देखने स्टार्ट कर देने हैं। वहाँ पे मैं बता दूं, जब मैं पहली बार गया था तब मैं भी पागलों की तरह कबूतर ही ढूंढ रहा था, वो वाइट कबूतर किधर है, वो कबूतर किधर है, किधर है, ये सारी जगह देख रहा था, बस कबूतर कबूतर दिखे हैं। मगर वहाँ पे सबसे पहले मुझे एक कबूतर दिखा, मगर वो वाइट नहीं था, नॉर्मल कलर का था। तो मैंने कहा ये कहाँ से आ गया, क्योंकि इतनी ज़्यादा ऊंचाई पे जहाँ पे सांस लेने में लोगों को दिक्कत आती है, जहाँ पे खाने पीने के लिए कुछ नहीं मिलता, दस महीने साल में से दो महीने के लिए सिर्फ यात्री आते हैं, दस महीने तो बिल्कुल ही बंद रहता है। वहाँ पे कबूतर कैसे और आ सकता है जो सफ़ेद कबूतर है उसके अलावा। तो एक देखा, उसके बाद एक और दिखा, फिर और दिखा, वो देखा, फिर बहुत ज़्यादा कबूतर है वहाँ पे। वाइट कबूतर भी आपको मिल जाएंगे और नॉर्मल कबूतर भी बहुत सारे मिल जाएंगे। तो मुझे नहीं पता वहाँ पे जो सफ़ेद कबूतर है कौन सा है जो भोले बाबा ने जिनको वरदान दिया था, मगर आप भी ज़रूर ये कोशिश करना कि सफ़ेद कबूतर आपको वो दो जोड़े में दिखते हैं कि नहीं दिखते हैं। उसके बाद आपने गुफा के अंदर एंटर कर जाना है और अब आपको सामने भोले बाबा के दर्शन होने लग जाएंगे। पहले बताता हूँ, आज से पंद्रह सोलह साल पहले की बात कर रहा हूँ, तब जब दर्शन करने हम जाते थे तो भोले बाबा के बिल्कुल सामने दर्शन होते थे, बीच में कुछ भी नहीं था। और वो नज़ारा जो होता था वो तो दुनिया से सबसे अलग ही था। मगर बहुत जो लोग हैं जो क्या करते हैं, जब भोले बाबा को सामने देखा है तो उस उनके ऊपर माला फेंक देंगे, फूल फेंक देंगे, कुछ ना कुछ फेंकते रहते हैं। कई बार तो आप ही लिटे जाते हैं। कई लोगों को लगता है कि हम आदर कर रहे हैं उनके शिवलिंग पर फूल माला चढ़ाकर, मगर ये उनका अनादर होता था, उससे शिवलिंग को नुकसान पहुंचता था। तो इसी वजह से फिर आज से चौदह पंद्रह साल पहले ही गवर्नमेंट ने लोगों को आगे जाने से रोकने के लिए आगे लोहे की ग्रिल्स लगा दी। दर्शन तो उसके बाद भी बढ़िया होते थे, मगर जो हमें दर्शन होते थे पहले उससे उनकी कोई रीस नहीं थी। आपने फिर भोले बाबा के दर्शन करने हैं और अपनी दिली चाही तमन्ना मांगनी है, और उम्मीद करता हूँ वो तमन्ना भी आपकी ज़रूर पूरी होगी, क्योंकि भोले बाबा जिस पे खुश हो जाते हैं उस पे जो वो मांगते हैं उसकी वर्षा कर देते हैं। अगर आप पहली बार जा रहे हो आपको तो लगेगा कि भोले बाबा के दर्शन हो गए तो हमने बस वापस चल जाना है। तो जो पहली बार जा रहे हैं उनको बताना चाहूँगा कि वहाँ पर भोले बाबा के अलावा पार्वती माता और गणेश जी का भी शिवलिंग बनता है। पर जो पार्वती माता और गणेश जी का शिवलिंग है वो 15 से 20 दिनों के लिए ज़्यादातर रहता है, उसके बाद वो अंतर ध्यान हो जाता है। मगर ये कोई श्योरिटी नहीं होती कि 15 दिन ही रहता है, 10 दिन रहता है या 30 दिन रहेगा, कोई श्योरिटी नहीं है। मगर मैक्सिमम टाइम में ये 15 से 20 दिन के लिए ही रहता है। तो सबसे पहले आपको पार्वती माता का शिवलिंग के बारे में बता दूं, उसका मैक्सिमम हाइट जो 7 से 8 फीट के करीब होती है। और जो भोले बाबा की शिवलिंग है वो बिल्कुल एक साइड पे बिल्कुल नुक्कड़ पे होता है, और जो पार्वती माता का है उससे थोड़ा सा हटके आगे को होता है। उसके बाद जो गणेश जी का शिवलिंग है वो मुझे एक बार मैंने देखा है, क्योंकि एक बार ही मैं यात्रा में स्टार्टिंग में गया था, उसके बाद मैं हर बार लेट ही गया हूँ, तो मुझे और कभी भी पार्वती माता और गणेश जी के दर्शन नहीं हुए। एक ही बार दर्शन हुए हैं। उस जो दर्शन हुए थे वो तो लौकिक थे गणेश जी के, तो उस पर उनका ऐसे फेस बना हुआ था, दो आंखें थी और उसके बाद उनकी सूंड भी जा रही थी बीच में से। तो ये बिल्कुल मैं हैरान रह गया देख के कि ऐसे कैसे हो सकता है, जो हम फोटोज़ में देखते हैं गणेश जी, वो बिल्कुल मुझे ओरिजिनल वहाँ पे देखने को मिले थे। और उम्मीद करता हूँ आप भी जब जाओगे तो आपको भी ऐसे ही दर्शन करने को मिलेंगे और आप भी मेरी तरह धन्य हो जाओगे। वहाँ पे एक आप देखोगे एक सुरंग सी बनी हुई है, वहाँ पे लोग पहले धीरे धीरे करके मिट्टी लेके जाते थे घर के लिए, बाद में खोदते गए लोगों के हाथों से खोद खोद के वहाँ पे एक बहुत बड़ा खड्डा बन गया। तो फिर सरकार ने वो बंद कर दिया कि लोग तो हट नहीं रहे हैं। तो वहाँ से फिर आपने बाहर की ओर आना है, भोले बाबा का गुणगान करते हुए बाहर को ऐसे ही सीढ़ियाँ उतर जानी है। और उसके बाद वहाँ पे अगर आप जल भरना है आपने गुफा के पास का, तो आप अपने साथ पहले से ही जल के लिए बोतल कैरी कर सकते हो। और जब सीढ़ियाँ आप उतर जाओगे तो आपको दिख जाएगा वहाँ पे जल भरने के लिए जगह बनी हुई है, तो आप वहाँ से जल भर सकते हो। मगर मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप वहाँ से जल भर लें या फिर जो सामने आपके नदी चल रही है वहाँ से जल भर लें, मेरे हिसाब से तो एक ही बात है, क्योंकि सभी का जो जल है भोले बाबा के दरबार से ही आ रहा है, इसलिए मेरे हिसाब से तो दोनों जल एक बराबर ही हैं। बाकी आपकी श्रद्धा है, मेरे हिसाब से तो आप दर्शन करके जो आपको नज़ारा आ गया होगा तो आप धन्य धन्य कर रहे होगे कि भोले बाबा ने जो दर्शन दिए हैं वो मान गए, इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता था। उसके बाद आपने वापस आना है, वापस आकर आपने अपना सामान वगैरह लेना है और वापस की जर्नी स्टार्ट कर देनी है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, आप बालटाल उतरना चाहते हो कि पहलगाम की साइड ही वापस जाना है। अगर आपका सामान वगैरह पहलगाम पड़ा है या गाड़ी आपकी पहलगाम में है तो आप पहलगाम जाओगे। अगर आपके पास सामान वगैरह कुछ नहीं है, वहाँ पे आपका सब कुछ पास नहीं है, तो आप बालटाल उतरिए, या फिर आपकी गाड़ी अगर बालटाल पहुँच गई है तो आप बालटाल से उतर जाएं।
अब टाइम पे डिपेंड करता है कितने बजे है। मेरे हिसाब से 12 से 2 के बीच में आप लोगों को फ्री हो जाना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं लगना चाहिए। बाकी भीड़ पे भी डिपेंड करता है, कई बार हमें वहाँ पे छः भी बज सकते हैं, ये सारा कुछ भीड़ पे है। तब भी आप मान के लिए 12 से 2 के बीच में आप फ्री हो ही, हो ही जाएंगे। और आप 12 से 2 के बीच में फ्री हो गए। अगर आपने जाना है वापस पहलगाम की साइड तो आपने Panchtarni तक तो आराम से घंटे दो घंटे में उतर ही जाओगे आप। और आपने ये भी ध्यान रखना है, आपने वहाँ पे बिल्कुल भी गंदगी नहीं फैलानी, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गंदगी है। क्योंकि वहाँ पे जितने भी लंगर लगते हैं वो जो भी अपने साथ खाने पीने का या जो भी सामान लेके आते हैं, टेंट लेके आते हैं, जो भी मैक्सिमम सामान वो वहीं छोड़ के आते हैं, क्योंकि वो साथ में जितना लेके आने का खर्चा लगता है, अगर वापस लेके जाएंगे फिर से वो उतना उनको माल ढुलाई का खर्चा देना ही पड़ते पड़ेगा। इसलिए वहाँ पे तो गंदगी के पहले ही बहुत सारे भंडार लगे हुए हैं जो ऑलरेडी फैली हुई है, और उसको तो हम नहीं कम कर सकते, मगर हम और तो ना फैलाएं, ये हमारा इसलिए फ़र्ज़ है कि हमने वहाँ जाके गंदगी नहीं फैलानी। उसके बाद अन्न की कदर करनी है, बिल्कुल भी जूठा नहीं छोड़ना, और जितना खा सकते हैं उतना ही ले थाली में, व्यर्थ ना जाए नाली में जैसे बोलते हैं। और उसके बाद आपने फिर अपना वापसी का सफ़र स्टार्ट कर देना है। अगर आप सपोज ये Panchtarni 2-3 बजे पहुंच जाते हो तो वहाँ से आगे जो है अगला स्टॉपेज है पोशपत्री, जो कि 8 किलोमीटर है, और 8 में से 7 किलोमीटर की चढ़ाई है, और चढ़ाई भी बिल्कुल खड़ी है, वो गणेश टॉप वाली चढ़ाई है। तो 7 किलोमीटर के आपने चढ़ाई चढ़नी है और चलते जाना है। फिर आपको पोशपत्री जाके ही स्टे करने को मिलेगा। और पोशपत्री लगा के चलिए 8 किलोमीटर है, उसे करने में आपको 3 से 4 घंटे कम से कम लगेंगे ही लगेंगे, क्योंकि उस टाइम आप मैं बोला ना मैंने कि भोले बाबा की एनर्जी आई होती है, तो उस टाइम आपको वो गणेश टॉप की चढ़ाई है वो बिल्कुल ईजी लगती है। तो आपकी हिम्मत है, अगर आप कर सकते हैं पोशपत्री तक तो आप आराम से कर लीजिए, मगर आपको तब भी आप रिस्क नहीं लेना चाहते कि अंधेरा ना कहीं हो जाए, तो फिर आप Panchtarni में स्टे करें। और अगले दिन आपके 26 किलोमीटर रह जाएंगे चंदनवाड़ी पहुंचने के लिए, और मैं आपको विश्वास से कह सकता हूँ वो 26 किलोमीटर एक दिन में आराम से हो जाते हैं। आपको जब आते हुए 26 किलोमीटर करने में 2 दिन लगते हैं, मगर जब आप वापसी करते हो तो आप में इतनी एनर्जी होती है जो आप गणेश टॉप की चढ़ाई आते हुए बहुत मुश्किल से चढ़े थे, वो वापसी में आप बिल्कुल आराम से चढ़ जाओगे और उसके बाद आप भागते जाओगे बस आप, और आराम से 2-3 बजे तक आप आराम से पहुंच जाओगे चंदनवाड़ी तक। और उसके बाद चंदनवाड़ी से आप आगे सेम डे ही पहलगाम भी पहुंच जाओगे, वो डे 5 में आ जाएगा। और फिर पहलगाम से आप छठे दिन जम्मू या उधमपुर या कटरा जहाँ भी आप जाना चाहते हैं वहाँ आप पहुँच सकते हो। और इस प्रकार आपको जम्मू से बाबा बर्फानी के दर्शन करके वापस फिर पहलगाम रूट से जम्मू आने को 6 दिन लगेंगे। ये वो सर्कमस्टांसेस हैं, अगर आपको रास्ते में किसी प्रकार की भी परेशानी नहीं आती और अगर बारिश वगैरह हो जाती है या कोई और अनचाही दुर्घटना हो जाती है तो आपको दिन ज़्यादा लग सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपके लिए तो वीडियो यहीं तक है जो पहलगाम से वापसी करना चाहते हैं। और उसके बाद जो लोग बालटाल से वापसी करते हैं तो अगर बारह एक दो बजे हैं तो आप चल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप चार घंटे में उतराई उतर जाओगे, चौदह किलोमीटर की खड़ी उतराई है, आपने भागते जाना है भागते जाना है, बस चार घंटे में ईजिली पहुंच जाओगे। बाकी सब लोग अपनी समर्था के हिसाब से उतर जाएंगे और इस तरह आप फोर्थ डे बालटाल पहुंच जाएंगे और वहाँ से अगले दिन सुबह बस पकड़कर जम्मू, उधमपुर या फिर कटरा वैष्णो देवी माता के अगर आप जाना चाहते हो तो, तो आप उधर पहुंच जाओगे। तो इस प्रकार अगर आप पहलगाम से जाकर पहलगाम से ही वापस आते हो तो आपको छः दिन लगते हैं, और अगर आप पहलगाम से जाकर अगर बालटाल की साइड से उतर आते हो तो आपको एक दिन कम लगता है और आप पाँच दिन में यात्रा कर सकते हो। दोनों तरह के यात्रियों के लिए मैंने बता दिया, जो पहलगाम आना चाहते हैं गुफा से या फिर गुफा से बालटाल उतरना चाहते हैं। और दोस्तों एक बात और बताना चाहूँगा, जो लोग तो बस पर आए हैं वो तो वापस पहलगाम या बालटाल से बस पकड़कर जम्मू, उधमपुर या फिर माता वैष्णो देवी जाने के लिए कटरा ही जाएंगे। मगर जो लोग अपनी गाड़ी या टैक्सी पर आए हैं वो लोग बाबा बर्फानी के दर्शन करने के बाद कुछ और जगह हैं जहाँ पर आप जा सकते हो, वहाँ पे जाने के लिए सिर्फ अपनी गाड़ी या टैक्सी ही चलेगी। तो आने वाली वीडियो में आपको उसके बारे में भी बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको दोनों तरफ से यात्रियों के लिए बता दिया है, हर तरह से बता दिया कि कैसे कैसे आ सकते हैं, जा सकते हैं। आप पहलगाम वापस जा सकते हैं, बालटाल वापस जा सकते हैं, श्रीनगर पहुंच सकते हैं। काफ़ी मेरे हिसाब से मैंने इन्फॉर्मेशन दे दिया है। मगर एक दो बातें और मैं आपको बता दूं, आपको वहाँ पर दो तीन तरह के लोग मिलेंगे, आपने उनसे बहुत ज़्यादा बच के रहना है। एक वहाँ के लोकल लोग आपको भीख मांगते दिखाई देंगे। ये वो लोग होते हैं जिनके हस्बैंड घोड़े, Pithu या पालकी चलाते हैं। वो अपने बच्चों को, अपनी घरवालियों को मांगने के लिए छोड़ देते हैं कि लोगों से आपने पैसे मांगने हैं। वो कई बार वो पैसे तो मांगते ही हैं, बच्चे आपके मगर पड़े रहते हैं, वो कई बार आपके पर्स पे भी हाथ डालने को जाते हैं। आपने इन बच्चों से या इन लेडीज़ से बच के रहना है। जितना आप बच के रहेंगे आपकी उतनी सेफ्टी है। उसके बाद दूसरे टाइप के लोग जो आपको वहाँ पे मिलेंगे, फैमिली वाले होंगे, वो बोलेंगे हमारा पर्स गुम गया है, हमारे पैसे गुम गए हैं, हमारा ये हो गया है, कुछ ना कुछ बहाना लगाएंगे और आपसे हेल्प मांगेंगे कि हमें पैसे दे दो, हमने घर पर पहुंचना है, ऐसे आपसे हेल्प मांगेंगे। वो बिल्कुल झूठे लोग हैं। उन्होंने एक पक्का ये बिजनेस चलाया हुआ है कि कोई ना कोई तो पचास बंदों को कहेंगे, दो चार बंदे तो कोई ना कोई तो हमें सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार रुपये दे के जाएगा। तो ये उन्होंने धंधा बनाया हुआ है, उनको कोई पैसा नहीं देना, उनको बस यही बोलना है कि जो लंगर वाले हैं उनके पास जाओ, वो आपकी हेल्प करेंगे। मुझे लगता है आपको इस वीडियो में मैंने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दे ही दी है, मगर फिर भी आपको लगता है कि मेरी कोई इन्फॉर्मेशन देने से रह गई है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जब मर्जी पूछ सकते हैं। ऐसे ही मेरे चैनल को प्यार देते रहिए ताकि मैं आपके लिए और नई नई वीडियो लेकर आता रहूं। तो मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्द आपको अपनी अगली वीडियो पर। Thanks for watching the video. जय भोले बाबा की।